आपको ये करना चाहिए कि जितने भी सिंधी हैं, बलोची हैं, पश्टून हैं, आप दिल्ली में जमीन देके सरकार पैसा खर्च करें, दस फालतू जगे हम लोग पैसा खर्च करते हैं, ये तो अच्छा काम है, आप पैसा खर्च करें, उनके आप एमबसी जन एक्जाईल ब न्यू यॉक में, ब्रसल्स में, लंडन में, पैरिस में, करीब पांच साथ जगे पूरी दुनिया में, आप इंके आफिसेस खरीदें, जहां पे आप बलोच लड़कों को, जहां पे आप सिंधी लड़कों को, जहां पे पश्टून लड़कों को ट्रेन करें इंडिया में बोलाके और बोलें कि तुम जाओ वहाँ पर तुम हम सैलरी देंगे तुम मैंग करो वहाँ से आप information warfare करिया आप वहाँ से लड़ाई लड़िया आप वो ज़्यादा जरूरी है यू हाफ टू पुट मनी और ये पैसा ज़्यादा नहीं मैंने आपको क्या बोला ये एक-दो रफैल में हो जाएगा पर खो सकता है और रफैल आप इस्तमाल करें ना करें चाहिए हैं मैं 1971 के बाद लोग कह रहे थे कि आप एरफोर्स इस्तमाली नहीं हो गए ने इस्तमाल एरफोर्स तो अचानक हो जाती है जब होती है तो लेकिन मेरा ये कहने का मतलब नहीं कि आप एरफोर्स में पैसा न डालें बिल्कुल डालें उनको बहुत शौटज एरफोर्स में लेकिन उतने पैसे में यानि कि मैं कमपैरिजन कर रहा हूँ मैं ये नहीं कह रहा कि 36 के आप 34 सी लाएं आप 36 नहीं आप 200 रफेल लई है लेकिन दो तीन रफेल में आपका इतना काम हो जाएगा कि पाकिस्तान गोटा में आ जाएगा ये एक फोर्स मैल्टिप्लायर है बलोचस्तान का एक बलोचस्तान हाउस करके उनकी बिल्डिंग होनी चाहीं नियू नॉक में उनकी बिल्डिंग होनी चाहीं वाशिंटन में उनकी बिल्डिंग होनी चाहीं लंडन में उनकी बिल्डिंग होनी चाहीं पैरिस में उनकी बिल्डिंग होनी चाहीं बिल्कुल जहां पर EU की पार्लिमेंट है उससे दस कदम दूर उनकी बिल्डिंग्स होनी चाहिए हैं यहां पर इस मस भी फंडिट बाइ इंडिया लोग कई बार कहते हैं कि साथ जैसे पाकिस्तान आतंगवार पहलाता है हम क्यों नहीं पहलाते हैं पाकिस्तान के अंदर हमें जरुवत ही नहीं पहलाने की आप काम वो करिया नहीं जिससे जरुवत हो अगर आप एक एग्रेसिव पॉलिसी रखेंगे और लगातार आप लगे रहेंगे उस चीज़ में पाकिस्तान गुतनों पे आजाएगा खोली एंबेसी आप 5-7 जगए पूरी दुनिया में आउस्ट्रिलिया में खोली है अबेसी क्या फरख परता है खोली है साथ आफ्रेका में खोली है अबेसी पूरे जगए इनफोर्मेशन वारफेर इनको पैसा दीजे और इनको बोल दीजे कि आपका जो भी अटाइच्ट है हमारे एमबेसी के साथ इनको अटाच कर दीजे और एमबेसी देविल टेक केर देफेंस अटाची देर को हमारे एक्स्टर्लिन इंटेलिजेंस एजेंस की भी लोग रहे होंगे मापे एमबेसी में एक बड़ी मोहिम चलानी होगी आपको आपको हजारों करोर खर्च करने होंगे लेकिन ये गैरिंटी है जिस दिन आपने कर दिया पांच साल के अंदर पाकिस्तान का गला बैट जाएगा मैं लिख के दे रहा हूँ आपको पाकिस्तान का गला बैट जाएगा पाकिस्तान कुछ बोल नहीं पाएगा यह लोग जो फाल्तू की बखवास करते हैं लंडन में कि कश्मीर डे सेलिबरेशन और यूएस में और लंडन में अपनी बसे चलाते हैं यही तो कर रहा है पाकिस्तान इसके लिए पैसे चाहिए हमें हमारे पास पाकिस्तान से 100 गोले साथा पैसे है हमें क्या करना है चेक तो काटना है चेक काट दीजेए न छोटा सी चेक काट दीजे है बोलिए our budget for one year is 100 million dollars 100 million dollar हमारा budget है का नहीं खत्ब आप शुरू करिए आप दिल्ली में करिए वाशिंग्टन में करिये, हर जगे करिये, पहला दीजे, सिंधी नैशनलिजम, बलोच नैशनलिजम, पश्टून नैशनलिजम, यह पाकिस्तान की फॉल्ट लाइन्स है, इन लोगों को गले लगाना जरूरी है, हम नहीं चाते हैं कि सिंध इंडिया में मिले बलोचस्तान इं नहीं लिया ना, सिंध शुड़ बी इन इंडिपेंडेंटन कांट्री, पड़े कैसे बनेगी, यह ऐसे नहीं बनेगी कि आप इंडियन आर्मी को बोलो कि आप चड़ दोलो उनके उपर, यह धीरे धीरे बनेगी, फॉल्ट लाइन्स हैं पाकिस्तान की, उनका एडवांटे लेने कि जर्वाटा